Hello students, welcome back on my YouTube channel. और आज के वीडियो के अंदर हमारा प्रश्न है, संतुलित आहार किसे कहते हैं? संतुलित आहार किसे कहते हैं वो आज हम इस वीडियो के अंदर सीखने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहली जो परिभाषा है संतुलित आहार की वो क्या है कि हमारा जो भोजन होता है उसमें सभी पोषक तत्वों का संतुलित मात्रा में होना। संतुलित मात्रा का मतलब होता है ना तो कम होना चाहिए और ना ज़्यादा ज़्यादा होना चाहिए, यानी कि बिल्कुल बैलेंस होना चाहिए। ठीक है, यानी ना तो कोई पोषक तत्व तो ज़्यादा होना चाहिए और ना ही बहुत कम होना चाहिए, तो उसको ही हम बोलेंगे संतुलित आहार। समझ में आ गया क्या है संतुलित आहार? भोजन में पोषक तत्वों का संतुलित मात्रा में होना ही वो संतुलित आहार कहलाता है। अब यहाँ पे दूसरी परिभाषा क्या है, देखो एक और परिभाषा हम समझ लेते हैं जिससे ये बिल्कुल ईजी हो जाए कि ऐसा भोजन, अगर हम संतुलित आहार की दूसरी परिभाषा पढ़े तो ऐसा भोजन जिसमें ऊर्जा देने वाले पदार्थ, ऊर्जा ऊर्जा देने वाले पदार्थ कौन कौन से होते हैं? कार्बोहाइड्रेट होता है, वसा होता है, और शरीर की वृद्धि करने वाले पदार्थ जैसे कि प्रोटीन, और रोगों से सुरक्षा करने वाले यानी रोगों से लड़ने वाले पदार्थ जैसे कि खनिज, लवण और विटामिन, इन सब का पर्याप्त मात्रा में उपस्थित हो। यानी ऐसा भोजन जिसमें ऊर्जा देने वाले पदार्थ यानी कि कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और खनिज या फिर हम विटामिन, ये अगर पर्याप्त मात्रा में हो तो हम बोलेंगे कि ये भोजन कैसा होगा, एक संतुलित आहार कहा जाता है। समझ में आ गई क्या है संतुलित आहार? अब यहाँ पे हम बात करते हैं संतुलित आहार, जैसे कुछ पोषक तत्व हैं जैसे कि कार्बोहाइड्रेट्स कौन कौन, कार्बोहाइड्रेट्स के लिए क्या है, आलू, शकरकंद, तरबूज, गन्ना, चावल। ठीक है, वहीं पे अगर हम प्रोटीन की बात करें तो प्रोटीन के लिए आपको सभी दालें खानी चाहिए, मांस, मछली, अंडा, दूध, ये सब आप खा सकते हो। ठीक है, तीसरा, अगर बसा खाने में हमको अगर बसा चाहिए तो आप सभी प्रकार के तेल ले सकते हो, मांस, मछली, अंडा, दूध, घी, क्रीम, मक्खन, ये सब खा सकते हो। अगर आप विटामिन की कमी है तो पपीता, आम, गाजर, दूध, मछली, हरी सब्जियां, बादाम, ये सब खा सकते हो। ठीक है, तो ये था एक छोटा सा वीडियो। I hope आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आ गया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बस इतना सा आपको काम करना है और मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।